नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल इंडिया आपके साथ मैं हूं काजोल नरायन शुरुवात करेंगे उत्तरप्रदेश वी खबरों की बरेले में कोरोना से लगातार मौतो का सलसला बढ़ता जा रहा है जिसके चलते अब शब जलाने के लिए शमशान भूमी पर जगा कम पड़ गई है तो वहीं आज शमशान भूमी पर दो मृतकों की परिजनों में आपस में मार पिटाई हो गई कारण था अपने अपने मृतकों के शब दाह संसकार करने के लिए चुनी हुई जगा का बरेली में कोरोना से लगातार मौतो का सलसला बढ़ता जा रहा है जिसके चलते अब शब जलाने के लिए शमशान भूमी पर जगा कम पड़ गई है तो वहीं शमशान भूमी पर दो मृतकों के परिजनों में आपस में मार पिटाई भी हो गई कारण था अपने अपने मृतकों के शब दाह संसकार करने के लिए चुनी हुई जगा का शम्शान भूमी के पंडेत रिलोकी नाथ ने बताया कि शुमवार को 32 दह संसकार के लिए आए थे क्योंकि शम्शान भूमी में 33 चिताय थी जिसकी वजह से सभी भरी हुई थी जिसके चलते मंगलवार को जमीन पर ही 10 संसकार किये गए जानकारी के मताबिक 19 शवा चुके थे जब की अभी दिन बाकी था संसान भूमी के सेवा कनहिया लान ने बताये कि 17 नमबर पर काली बाडी में रहने वाले मृतक बाबुराम के नाम से दा संसकार कर दिया तो हम भी दूसरे जगा पर ही करेंगे इसी बात को लेकर दोने मृतकों की परिजनों से में बात इतनी बढ़ गई कि आपस में लाठिया चनने लगी पर दा संसकार करने के लिए लाए तो हमने उसको जब पता लगा तो पता लगा कि एक बेथ्न है जो की काली बाडी खाना बारा तरी के रहने वाले इसी बात को लेकर इसी दोड़ी कहा सुनी वहां पे मुटके पर दोने आपस में सोलह समयोता कर लिया और कोई पिसिते के नहीं के जब वात होती है नौबत आ गई मार पिटाई की सोशा मिलते ही मौके पर मरीना चौकी की पोलिस पहुँची और चौकी इंटराच प्रदीप कुमार भी मौके पर पहुँचे लोगों को समझाय बुजाया इसके बाद मामला शांग हुआ मंगलवार को टूला नगर में SDM डॉक्टर बूश्रा बानो ने एक अनोखा अभियान चुरू किया इसके तहट नगर के सुभाश चराहा स्टेशन में मार्केट में SDM द्वारा मास्क ना लगाने वालों की मैं कोरोना को बढ़ाने में पूरा योगदान कर रहा हूँ लिखे हुए पैंपलेट के साथ फोटो खिचवाए महिलाओ को दिये मास्क SDM ने बताए कि लोगों को अपनी ही नजरों में शर्मिंदगी मैसूस होनी चाहिए कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती किये और कितनी बड़ी गलती हो कर रहे है केवल इसी उद्देश्य के साथ ये अभ्यान चलाया गया और लोगों को जागरूप ही किया गया वहीं लोगों से ये कहा गया कि वो मास्क जरूर लगाए बिना मास्क लगाए घरों से बहार ना निकले बाइट लगाए डॉक्टर बूश्रोबानों SDM डोला इसके साथ ही जो दुकानदार विना मास्क लगाकर ग्रहांकों को समान दे रहे हैं या दोगस की दूरी का पालन नहीं कर रहे हैं उनको नोटिस भेजकर कारवाई भी की जा रही है फिरोजबास से किशन चंद, न्यूस वाल इंडिया मत्रा में रेलवे की पट्रियों और पेंडरोल क्लिप चोरी की आरपीएफ को लगातार सूचनाय मिल रही थी जिसके आधार पर आरपीएफ पोलिस ने च्वाप इमारी कर बड़ी तादात में पेंडरोल क्लिप और अदद पट्रियां बरामत की हैं वहीं रेलवे की तलब को कम करने के लिए रेलवे के सामने चोरी किया करते थे मत्रा चाबनी रेलवे की पोलिस ने दरजनों पेंडरोल क्लिप और दो अद्दा पट्रियों को इनके कबजे से बरामत किया है वहीं मामने की जवानकारी देते हुए छामनी रेलवे के विभन सामान को चुरा कर ले जाते हैं चोरी की सुचना विगत कई महीनों से बल रही थी मुगबिर की सुचना पर शापे मारी कर कारवाई की गई तो तीनों के अलावा कबाडी, मुहंधाना, मुरसान जिला, हात्रस जोकी इनसे चोरी का सामान खरीता था उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, फिलहान कारवाई की जा रही है मुरसान रेल्वे स्टेशन के पास से रेल्वे संपत्ती चोरी होने की सुचना मिली था जिस पर हमने चार आदमें लोग एकदार किया है जिल भेज दिया गया है, पकड़े गए तीनों आरोपी नशे किलत को दूर करने के लिए चोरी किया है करते थे मत्रा से सुरेश्टैनी, न्यूस पॉल इंडिया मत्रा के थाना नोजील के गाओं मूडलिया में ग्रामिलों ने उस समय पुलिस पर हमला बोल दिया जब पुलिस को सूचना मिली थी कि वोड संख्या नंबर पाँच में जला पंचाय से दस्से का चुनाव लड़ रहा टेंट लगाकर लोगों को दावत दे रहा है और अपने पक्ष में वोड देनी की अपिल कर रहा है जिसके बाद सूचना मिलने के साथ ही इंस्पेक्टर नोजी लोकेश भाटी अपनी टीम के साथ मौके पर पहुच गए और बताय जा रहा है कि पहले तो सूरू चौधरी और उनके समर्थकों की पुलिस से कहा सुनी हो गई और बाद में समर्थकों ने पुलिस कर्मियों की संख्या कम देखते वे मौके पर पत्राव कर दिया पत्राव होते ही मौके पर भगदर मच गई और सवर्थो को द्वारा किये गई हमले में इंस्पेक्टर घायर हो गए जिसके बाद हमले के दौरान पुलिस कर्मियों ने वहां से भाग कर जान बचाई दावद कर रहा कि इस जानकारी पर पुलिस यहां पर सपह उस वारे में हिरुति प्लिस का विरोद कि अवागा अवदर्ता की विया गया फूलिस दौरा और पौर्स यहां पर पहुंचकर से Selोको का सगया किया गया में तर्फ यहां पर में इस घटना भरल्याहें किया से लिया रहा है किसी भी पुलिस कर्मी के फोर्स मौके पर पहुँची एसपी के नेतित में गाउं में अब आरोपियों की धरपकड शुरू हो गई है वहीं घटना की जानकारी होने पर एसपी गौरब ग्रोबर भी मौके के लिए रवाना हो गए और बताया जा रहा है कि पुलिस इस मामले में कुछ लोग को रासत मे लिया है और घटना के अन्य आरोपियों की तलाश में दबिश दे कर उनकी गिरफतारी की कोशिश लगातार जारी है मतुरा से शुरू सेनी न्यूसवल इंडिया यूपी की खबरों में फिलाल के लिए इतना ही आप बने रहे हैं न्यूसवल इंडिया के साथ